श्री शिवाय नमस्तो भियम फ्रेंड्स आज की जो हमारी वीडियो है एक वास्तू 3D प्रोडेक्ट पे आदा रहता है ये 3D प्रोडेक्ट क्या है और ये 3D प्रोडेक्ट हमें वास्तू में क्यों अभी इसका प्रयोग करना इतना आवशक है क्योंकि आजकल का जो यूग है न वो है टेकनोलोजी यूग इस यूग के अंदर हमारा कोई भी बिजनेस है सालों पहले वो बिजनेस एक छोटी दुकान में होता था आज वो ही बिजनेस ओनलाइन हो गया है यानि ओनलाइन और दुकान, फिजिकल सोप और एक ओनलाइन शोप इन दोनों के बीच की एक कॉंपिडिशन है उसी तरह हमारे आज एक्जाम इतने टफ होने लग गए हमें अच्छी जोब की प्राप्ती के लिए, प्रमोशन के लिए या कहीं पे जोब प्राप्तो करनी है कोई अच्छी प्राइवेट सेक्टर में या फिर गर्मेंट सेक्टर में वहाँ पे जो हमें पूछे जाने वाले सवाल जवाब वो उसकी तयारिया, उसकी एक्जाम की प्रिपेड होने के लिए अच्छी study के लिए talent के लिए और वो talent प्राप्ट करने के बाद हमारे पास बापी सारा एक competition बहुत सारे candidate उसी job के लिए already prepared होके हमारे साथ competition में खड़े हुए तो अगर आपको business के अंदर competition है factory के अंदर competition है या फिर आपकी study और job के अंदर competition है competition यानि अगर हम इसका अनुवाद करेंगे हिंदी में तो हरीफाई हरीफाई यानि ये competition race हरीफाई को हम जब भी सोचेंगे तो हम एक आकुरूती दीखेगी घोड़े की running horse दोड़ता हुआ घोड़ा ओके तो ये business संबंदित कोई भी परवकार की competition है आपका business नहीं चल रहा आपके business के अंदर भहुत competition है आपका business पानी एक कहते हैं ने पत्थर की तरह पहड की तरह ठेर गया है हमें उससे बहता करना है यानि उसको दोड़ाना है horse power horse power की जरूर है आपको business को आप किसी भी private job के लिए तैयारिया कर रहे है आप किसी भी सरकारी गर्वेंड job के लिए preparation कर रहे है तो उसके लिए आपको horse power गोड़े जैसी ताकत चाहिए गोड़े जैसा आपको दोड़ना भी है दोड़ोंगे कब जब आपके unconscience mind के अंदर ये 3D product punch करेगी तो आप उसको positive में लेंगे वास्तु का सबसे पहला एक rules है आप जिस चीज़ को देखते है वो चीज active हो जाती है आप negative चीज़ को देखते है तो वहाँ सबको negative feel आने लगती है positive चीज़ को देखते है तो वहाँ सबको positive thought आने लगते है यानि ये दोड़ता होए गोड़े का statue ये 3D remedy हो गई या फिर इसका एक चित्र वो हो गई आपकी 2D remedy तो आप ये दो में से कोई भी विकल आपके पास है उसको immediately आप अपने business के growth के लिए आपकी study में सफलता के लिए अच्छी job की promotion के लिए अच्छी job की प्राप्ती के लिए आप अपने घर के अंदर इसको factory में या घर में या shop में या आपके study room में कहां लगा सकते तो आपके वास्तू के अंदर जो south direction है ये है mangal का यहाँ पे mangal घर का वास है mangal यानि उर्जा उर्जा से भरपूर ये जो दिशा है वो fire की दिशा है अगर इस दिशा में हम horse power की energy रखेंगे यानि दोडता हुआ घोड़ा अगर हम दक्षिन दिशा में रखेंगे इस तरह से तो ये हमारे घर के अंदर एक positivity लाएगा एक energy लेके आएगा हमारी office में, factory में, shop में ये हमारे study room में जिससे हमारी आलस दूर होगी हमें competition में हम आगे जाएंगे हमारी कोई भी तरकार की परकार की depression है वो हमारा solo हो जाएगा, हमें एक ताजगी आएगी आत्मविश्वास की वुरुद्धी होगी पर यहाँ पर शर्त है rule sense regulation है जब भी आप दक्षिन दिशा में घोड़े का चित्र या statue रखते है तो इसका जो दोड़ने वाला face है, यानि जिस तरह से मैंने पकड़ा हुआ है, खास आप देखिए ये मेरे पीछे यहाँ पर east है और यहाँ पर west है अब east में हमेशा सुरज यहाँ पर sunrise यहाँ पर होती है always जब भी आप देखेंगे तो यहाँ पर always sunrise होती है सुबा सुबा, okay सुरज अपने साथ गोड़े के रत पर सवार होके वो अपनी गती के इसाफ से sunset पसिन दिशा में होता है यहाँ पर sunset हो जाता है इसी तरह वो साथ गोड़ों में से एक गोड़ा यह है ऐसा समझ के आपको यह गोड़ा इस तरह से रखना है यह statue इस तरह से रखनी है वो photo इस तरह से लगानी है कि गोड़े का गोड़े की दिशा के तरफ दोड़ता हो इस लोजिक के साथ इस गोड़े की तस्वीर या आप गोड़े के statue को horse के statue को लगा सकते यहाँ पर संक्या संक्या का भी एक बहुत महतुआ है कि एक single गोड़ा चाहिए यहाँ पर आपको एकी संक्या में यानि single digit यानि एकी एक तीन साथ नो इस संक्या के अंदर एक तीन पांस साथ नो इस संक्या के अंदर आपको गोड़े के statue और photo लगानी है तो यहाँ पर यह मुहावरा एकड़म fit होगा marching with the time यानि समय के साथ चलना है और गोड़े की तस्वीर निरादाने से फाइदा नहीं होगा साथ साथ थोट भी हमें pattern भी हमें बनानी है थोट pattern कि हमें घोड़े की तरह दोड़ना भी है तो आपका यह छोटा सा प्रयोग एक छोटी सी 3D remedy या 2D remedy जो भी आपके संभव वो कर लीजिए और आने वाले दिनों में आप देखिए आपका बिजनेस कहां था और कहां पहुँच गया और आपको किस तरह से कौन सी job मिल गई और job में आपको कितनी promotion हो रही है जो अभी job कर रहे है उनके लिए भी यह उपाय है और जो job नहीं कर रहे है उनके लिए भी यह उपाय है जो बिजनेस कर रहे है उनके लिए भी यह उपाय है और जो बिजनेस करने की सोच रहे है उनके लिए भी यह उपाय है जो सोच रहे है उसकी thought pattern को बढ़ाएगा और जो कर रहे है उनकी activity को बढ़ाएगा तो friends आज की वीडियो में यहीं पर